हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये ट्वेंटी दिसंबर से लेकर छब्बीस दिसंबर तक की आपकी Tarot रीडिंग्स हैं, Tarot प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए Scorpio, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं five of swords reverse and memories of love. और देखिए फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड Tarot में कहीं अनफेयर एनर्जीज की बात करता है, इनजस्टिस की बात करता है, मैनिपुलेटिव एनर्जीज की भी बात करता है और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए सबसे पहली बात Scorpio, इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना, क्योंकि देखिए ये आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, ये सिर्फ़ और सिर्फ इस वीक की एनर्जीज़ हैं और नया वीक नई एनर्जीज़ लेकर आएगा। और वैसे भी देखिए Tarot गाइडेंस के लिए होता है। इस रीडिंग को अगर आप पहले से ही देख रहे हैं तो इस रीडिंग से गाइडेंस लेके आप किसी लेवल पे चीज़ों को ठीक भी कर सकते हैं। तो देखिए फिर से फाइव ऑफ सोर्ड्स के कार्ड को देखें तो ये कार्ड कहता है कि जो भी लोग आपके आसपास हैं, हो सकता है कि उनके इंटेंशंस, उनके मोटिव्स आपके लिए बहुत ग्रेट नहीं हैं। और अगर ऐसा आप भी पाएँ Scorpio तो थोड़ा सा अलर्ट रहें, ब्लाइंडली किसी पे भी ट्रस्ट ना करें। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि जिस माहौल में आप हैं उसमें कहीं एक पॉलिटिक्स सी चल रही है या फिर थोड़ी सी मैनिपुलेटिव सी एनर्जीज़ हैं। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी चीज़ पे आपने बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी और इस वीक आप एक पॉजिटिव रिजल्ट एक्सपेक्ट कर रहे थे और आपको वो पॉजिटिव रिजल्ट, वो पॉजिटिव आउटकम नहीं मिल रहा। तो देखिए Scorpio, यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी कि इस वीक नहीं मिल रहा तो नेक्स्ट वीक मिल जाएगा। जब हम चीज़ों से या फिर आउटकम से बहुत ज़्यादा अटैच हो जाते हैं तब भी कहीं you know हम हर्ट होते हैं। और देखिए गीता में लिखा भी हुआ है, कर्म करे जा फल की इच्छा ना कर। तो देखिए इस वीक के लिए आप you know outcome से ज़्यादा अटैचमेंट ना रखें। और देखिए मोटा माटी ये कार्ड कहता है कि आपको ऐसा लग सकता है कि भाई जो आप डिज़र्व करते हैं वो आपको नहीं मिल रहा है। तो देखिए यहाँ पे भी मैं आपको यही कहूँगी कि कभी-कभी हमारी स्टेट ऑफ माइंड भी ऐसा होता है जिसकी वजह से हम चीज़ों को ऐसे देखने लगते हैं या फिर हमें चीज़ें ऐसे दिखने लगती हैं। तो देखिए जो भी हो, नटशेल में आपने थोड़ा सा अलर्ट, थोड़ा सा कॉशियस रहना है और इस वीक से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस आप ना रखें, क्योंकि देखिए एक्सपेक्टेशंस बहुत बड़ा एक रीज़न होता है परेशानी का। तो देखिए अगर आप अपनी एक्सपेक्टेशंस को अगेन लो रखेंगे तो फिर आप परेशान भी नहीं होंगे। और नीचे देखिए यहाँ पे मेमोरीज ऑफ लव का कार्ड कहता है पुरानी किसी बात को, पुरानी किसी सिचुएशन को, पुराने किसी इंसान को, पुराने किसी इवेंट को मन ही मन इस वीक काफ़ी आप याद कर सकते हैं। एंड देखिए पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए ten of wands and triumph के कार्ड्स हैं। और देखिए ये कार्ड कहता है कि जहां एक तरफ पर्सनल फ्रंट में किसी चीज़ को लेकर एक सक्सेस है, बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस आप महसूस कर रहे हैं, बहुत एसर्टिवली आप चीज़ों का कंट्रोल लेके आगे बढ़ रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ एक प्रेशर, एक you know burden भी आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए जब भी टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड आता है, हम यही कहते हैं कि आपने शायद बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ली हुई हैं, आप जितना काम कर सकते हैं आप उससे भी ज़्यादा कर रहे हैं। और देखिए जब भी भी ये कार्ड आता है ये इंडिकेट करता है कि थोड़ा सा प्रेशर ऑफलोड करने की ज़रूरत है, थोड़ा सा अगेन you know अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को कम करने की ज़रूरत है, थोड़ा सा लोगों को बहुत ही प्यार से ना कहने की ज़रूरत है। और देखिए ऐसा अगर आप कर लेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप बेहतर कर पाएंगे, क्योंकि देखिए ट्रायम्फ का कार्ड तो बहुत ही ब्यूटीफुल, बहुत ही you know amazing energies की बात करता है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है ना, अच्छी चीज़ें हमारी लाइफ में हो रही होती हैं लेकिन हम खुद ही एक you know pressure create करते हैं, जहाँ पे फिर से मैं कहूँगी कि जितना कर सकते हैं उससे ज़्यादा करते हैं, ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लेते हैं और फिर अच्छी चीज़ों को भी हम इंजॉय नहीं कर पाते। तो देखिए इस चीज़ को चेक करके ज़रूर आपने करेक्ट करना है। बियॉन्ड the point देखिए आपने कोई भी ऐसा काम नहीं करना जिसके लिए आपको लगता है कि भाई आप नहीं करना चाहते हैं या आप नहीं कर सकते हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए वॉरियर का कार्ड है और ये कार्ड कहता है be fearless and stand strong. तो देखिए बहुत ज़बरदस्त एक वॉरियर वाली एनर्जीज अपने प्रोफेशनल पर्सनल फ्रंट में इस वीक रखने की ज़रूरत है, जिसका मतलब है कि आपने किसी भी चीज़ से डरना नहीं। देखिए आप एक वॉर में देखें कि वॉरियर कैसे लड़ाई करता है, उसका फोकस सिर्फ और सिर्फ जीत होता है और सामने वाले को किसी भी लेवल पे हराना होता है। तो देखिए सुनने में ज़रूर नेगेटिव लगता है लेकिन कभी-कभी ऐसी एनर्जीज़ में रहना ज़रूरी भी होता है। तो फिर से देखिए एक वॉरियर वाली एनर्जीज़ में रहें, सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस, लोगों से you know एक फाइटिंग स्पिरिट इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए सन का कार्ड है और इसके हिसाब से येलो कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे।
तो ये था Scorpios आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।